नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका अपने चैनल unique online guru में। मित्रों, ये समझ लो कि तैयारी का अब अंतिम दिन चल रहा है। ये समझ लो यूपीपीसीएल के तैयारी का अंतिम दिन TG2 technical वालों के लिए आ गया है। एकदम सुनहरा ऑफर और जबरदस्त मस्त तरीके से। बस आप लोग मात्र हमें 15-16 दिन दे दीजिए। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं कि 100% इस बार सरकारी नौकरी पार। क्या करना है इस बार? सरकारी नौकरी पार। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि तैयारी अंतिम बार की और साथ में ही जाने एग्जाम कब है। एग्जाम कब है भाई? अरे एग्जाम की डेट आ गई है और मैं आपको ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, सिर्फ आपको इतना बताऊंगा कि लेटेस्ट अपडेट है क्या। ये जो आपके यूपीपीसीएल वाले हैं, इनकी मीटिंग में कहा क्या गया है और होना क्या है। एक बात तो तय है, 15 तारीख के बाद आपका एग्जाम होना है। 15 तारीख के बाद डिसीजन आएगा और उम्मीद है, मैंने पूरा विज्ञप्ति यहां पे रख लिया है, मैं आपको बारी बारी से दिखाऊंगा, बारी बारी से पूरा रिमाइंड कराऊंगा। और साथ में ही हमारे यहां आप लोगों को पता ही है, live class, recorded study material, notes, PDF सब अवेलेबल है। नीचे दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बता दूं कि मैंने आप लोगों को यूपीपीसीएल का लगभग 4 से 5 साल से हम लोग लगे हुए हैं और कई हजार बच्चों को हमने क्वालिफाई कराया है। और साथ में इस बार है बारी आपकी, एक बात ध्यान में रखिएगा, इस बार बारी है आपकी। तो हम लोग देखेंगे कि हम लोगों को करना क्या है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि सीट तो आप जानते ही हो क्या है, सीट तो सभी लोग जानते हो क्या है। सबको पता है कि आपकी 608 सीट अवेलेबल है। कितना है? 608 सीट अवेलेबल है, जैसा कि यहां पे आप देख रहे हो, ठीक है। उसके साथ कैटेगरी नेम की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि जानते हो उत्तर प्रदेश है तो कैटेगरी तो यहां लेनी ही लेनी है, ठीक है। पहले आते हैं जनरल वाले, जिसे हम लोग अनरिजर्व्ड कहते हैं। इनका है 245 सीट। कितना कितना कितना? 245 सीट्स, ठीक है। ओबीसी वाले जो हो गए आपके, इनका सीट है 164 यानी 164, ठीक है। आपके जो एससी है इनका है 127 और साथ में जो एसटी है इनका है आपकी 12 सीट। और साथ में जो इकोनॉमिकली वीकर है, जिन्हें EWS के नाम से जानते हैं, इनका है 60 सीट। ये तो आपको पता है, ऑलरेडी पता है, ठीक है, ऑलरेडी पता है कि ये सारी चीजें होती हैं।
इसके बाद ये तो आपकी वैकेंसी की बात हो गई, साथ में कुछ चीजें मैं आपको बता देता हूं। ये आपको जो एग्जाम पैटर्न है इसको भी आप जान लो, 2 मिनट लगेगा बस, मात्र हमें 2 से 3 मिनट दे दो, मैं 100% गारंटी का आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दूंगा। उसके बाद आपको जो करना हो करना भाई, लेकिन 2 से 3 मिनट हमें दे दो बस, ठीक है। सबसे पहले आपका है, आपका सबसे पहला पार्ट 1, यानी एक बात जान लो, अगर कंप्यूटर नहीं पढ़े और कंप्यूटर में अगर नहीं पास हुए तो दुनिया की कोई शक्ति नौकरी पाने में आपकी सहायता नहीं कर सकती है, नहीं पा सकते हो। 100% सिलेक्शन नहीं होना है, क्योंकि 50 नंबर का पेपर होना है, 50 नंबर का पेपर होना, 20 मार्क्स उसमें पाना है कंपलसरी। देखो यहाँ पे दिया हुआ है। और CCC के कंप्यूटर और कंप्यूटर के मामले में इंडिया का the best channel है unique online guru, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। तो यहाँ पे 50 क्वेश्चन रहेगा, 50 मार्क्स के, और 20 मार्क्स पाना कंपलसरी है, यानी कि 20 नंबर पे ही पास होकर के तभी आपकी टेक्निकल की कॉपी चेक होगी, नहीं तो कॉपी नहीं चेक होने वाली है, ठीक है। जनरल रीजनिंग की बात कर लो की 20 मार्क्स आएगा, 20, ठीक है, क्वेश्चन के 20 मार्क्स के। हिंदी की बात कर लो हाई स्कूल लेवल पे तो 15 मार्क्स, आपके English की बात कर लो तो 15 मार्क्स, आपके ये जो है टेक्निकल नॉलेज की बात कर लो तो 150 मार्क्स, यानी 150 मार्क टेक्निकल के आएंगे भैया, टेक्निकल के 150 मार्क्स आएंगे। और इसमें से आपको सिर्फ और सिर्फ 33.50% पाना है पास होने के लिए, और बाकी जैसी भी आपकी आगे की प्रक्रिया गवर्नमेंट निर्धारित करती है वैसे वैसे होगा। ये मैं आपको सिर्फ इसलिए बता दे रहा हूं दोबारा से, जो कि मैंने ऑलरेडी इसका वीडियो बना रखा है और आप पा भी चुके हो, पढ़ भी चुके हो, लेकिन मैं आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आप एक बार जान लो। अब निगेटिव मार्किंग भी जान लो कि क्या होती है। अगर हम बात करें इसमें निगेटिव मार्किंग की, तो सबको पता है कि 1/4 निगेटिव मार्किंग होता है इसमें, यानी 1/4 हिस्सा गया, एक क्वेश्चन अगर गलत हुआ तो बचा के करना है। और बेसिकली जो हमारे यहाँ कंप्लीट क्लास कराई जाती है, इसमें मैं आपको बता दूं कि सिर्फ और सिर्फ यही देखते हैं कि बच्चों की कमियां क्या हैं। यूट्यूब पे सब लोग बताते हैं कि आपको करना क्या है, आप पास कैसे होंगे। हम ये बताते हैं कि आपकी प्रॉब्लम कहाँ है, सिर्फ प्रॉब्लम को इंडिकेट करते हैं, उसका सोल्यूशन निकाल के देने की कोशिश करते हैं। तो 1/4 मार्क्स जो कटेगा इसको हम बचाएंगे, ध्यान रखिए, टेंशन फ्री रहिए। और 1 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, और आपकी हिंदी English को जो फेल हुआ उसका सिलेक्शन नहीं होगा, ध्यान रखना। और ऑफिशियल अपडेट पे सारी चीजें आती हैं और साथ में ही हमारे पास भी पूरा अपडेट। अब है आपके मुद्दे की बात, जिसे अपडेट्स कहते हैं भाई। लो भैया अपडेट देख लो। 23/2 को एक आया था, आपकी विज्ञप्ति आई थी, जिसमें यह बताया गया था कि आपका जो इसका एग्जाम होना है, टेक्निक अकाउंट्स ऑफिसर का जो एग्जाम होगा 15 मार्च 2021, एआरओ का जो एग्जाम होगा ये आपका भी कब होगा, 15 मार्च 2021। एक बात जान लो, और इसके एडमिट कार्ड भी जारी हो गए हैं। इसका मतलब ये विज्ञप्ति 100% सही है। एडमिट कार्ड जारी हो गए, इसका मतलब ये विज्ञप्ति 100% सही है और कोई इसको गलत नहीं ठहरा सकता। काफी लोग कह रहे हैं कि ये गलत है, गलत, ऐसा नहीं है भैया। जब इसके एडमिट कार्ड आ रहे हैं तो गलत कहां से होगा। जल्दी से फटाफट जुड़ जाओ, टाइम बिल्कुल नहीं बचा है, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। अब आपका जो मेन मकसद बचता है वह है टेक्निकल इलेक्ट्रिकल 19, 20, 27 और 28, 4 डेट में 9 से 12 प्रथम पाली और द्वितीय पाली आपका 2:30 से 5:30, यानी 2:30 से 5:30 आपका दो पाली में एग्जाम होना है। इस बात को ध्यान में रख लो आप। तो अब समय नहीं बचा है, अब आपके पास समय नहीं बचा है कि आप सोचिए, मात्र 15 से 20 दिन बचा हुआ है। फटाफट जुड़ जाइए और डेली सुबह में आपके 11 बजे से आपको क्वेश्चंस कराए जाएंगे कंप्यूटर के, फ्री ऑफ कॉस्ट। जल्दी से फटाफट आप लोग जुड़ जाइए और फिर आगे मजा आने वाला है। नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करें और हाँ, लाइव क्लास, रिकॉर्डेड वीडियो भी और स्टडी मटेरियल, नोट्स पीडीएफ के साथ आप लोगों को सब कुछ 100% क्वालिफाई करने की गारंटी हमारे चैनल की, हमारे आपके परिवार की दोस्तों। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों को। जय हिंद।